नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपको बताने जा रहे हैं नवंबर 2024 में लॉन्च होने वाली नई और शानदार कारों के बारे में। यह वीडियो उन सभी कार प्रेमियों के लिए है जो नई कारों के फीचर्स, स्पेसिफिकेशंस और टेक्नोलॉजी को जानने में रुचि रखते हैं। चलो पहले बात करते हैं महिंद्रास की। महिंद्रास ने दो साल पहले ही अनाउंस किया था कि वो 2024 के एंड में अपनी नई इलेक्ट्रिक एसयूवीएस को अनवेल करेंगे और नेक्स्ट ईयर यानी 2025 में फर्स्ट लॉन्च वो कर देंगे। तो यहाँ पर इनके कहे अनुसार ये नवंबर को करने जा रहे हैं अपनी इलेक्ट्रिक एसयूवीएस। देखो, महेंद्र ने दो साल पहले ही अपने इलेक्ट्रिक सुव्स के बारे में जानकारी दे दी थी और बता भी दिया था वो किस तरीके की लगने वाली है और उन सीरीज के बारे में भी डिटेल्स सामने आ गई थी। अब उनके जो टीजर इमेजेस है, वीडियो है, वो आपको पहले भी दिखा चुके हैं, लेकिन अब ये ऑफिशियल है कि महिंद्र अपनी दो नई इलेक्ट्रिक सुव्स को अनवेल करने जा रहा है। इसी 26 और 27 नवंबर को यहाँ पर जो टीजर रिवील किए गए हैं वो BE 6e और XEV 9e का टीजर यहाँ पर रिवील किया गया है, जिसको 26 नवंबर 2024 को चेन्नई, तमिलनाडु में ग्लोबल डेब्यू किया जाएगा। महिंद्र का ये बोल्ड डिजाइन इंडिया के साथ साथ एक्सपोर्ट मार्केट में भी काफी बज क्रिएट करेगा। इन एसयूवीएस को पहले BE शून्य पाँच और XUV E nine के नाम से स्पेकुलेट किया गया था, लेकिन अभी ऑफिशियल है कि BE 6e और XEV 9e के नाम से ये लॉन्च की जाएंगी। 6e को ग्राउंड अप डिजाइन किया गया है, जिसे महिंद्र के बॉर्न इलेक्ट्रिक फिलोसफीज पर बेस किया गया है, जबकि XEV 9e XUV seven double O का इलेक्ट्रिक कूपे वर्जन होने वाला है। महिंद्र के नए इन्फिनिटी लोगों के साथ ये एसयूवीएस महिंद्र का इलेक्ट्रिक ओरिजिनल लाइनअप का हिस्सा होने वाली है। BE 6e में एक फ्यूचरिस्टिक कॉकपिट जैसे स्प्लिट डैशबोर्ड और ट्विन डिस्प्ले लेआउट मिलने वाला है। साथ ही इस एसयूवी में 60 किलोवाट तक की बैटरी और टू व्हील ड्राइव और फोर व्हील ड्राइव के लिए सिंगल और ड्यूल मोटर कॉन्फ़िगरेशन हो सकते हैं। ये एसयूवी लगभग 4.3 मीटर लंबी रहने वाली है। दूसरी तरफ XEV 9e लगभग 5 मीटर लंबी और एक स्टाइलिश स्कूपी डिजाइन के साथ आएगी, जिसमें ट्रिपल डैशबोर्ड लेआउट और XUV seven double O के कुछ एलिमेंट्स देखने को मिलने वाले हैं। XUV 9e में 80 किलोवाट आवर तक की बैटरी और सिंगल और ड्यूल मोटर ऑप्शन देखने को मिल सकते हैं। तो इनके ऑफिशियल टीजर रिवील किए गए हैं और 26 और 27 नवंबर को ये लॉन्च की जा सकती है। इसके अलावा अगली अपडेट है होंडा की तरफ से। होंडा ने अपनी कॉम्पैक्ट सेडान Amaze के थर्ड जनरेशन मॉडल का पहला टीजर रिवील किया है, जो दिखने में काफी स्पोर्ट और अपग्रेडेड डिजाइन के साथ मिलने वाला है। 2025 Amaze कुछ ही हफ्तों में लॉन्च हो सकती है और इसमें नए कॉस्मेटिक अपडेट, एक फ्रेश इंटीरियर के साथ देखने को मिलने वाले हैं।
Amaze ने 2013 में अपना डेब्यू से लेकर अब तक इंडियन मार्केट में काफ़ी ज़्यादा सफलता हासिल की है और नए मॉडल पुराने वेरिएंट से मेजर ओवरहॉल के साथ आए हैं। अभी भी आपको इसमें बड़े अपडेट देखने को मिलेंगे जो ये टीजर इमेज जारी की गई है। इसमें Amaze का फ्रंट लुक देखने को मिल रहा है, जो काफ़ी स्पोर्ट डिज़ाइन लैंग्वेज को शो कर रहा है। यहाँ पर देखा जाए तो होंडा का इंटरनेशनल मॉडल जो अकॉर्ड आता है, उससे ये काफ़ी हद तक इंस्पायर्ड लग रही है। Honda Amaze में नए डबल बीम एलईडी हेडलैम्प और L shaped LED D R L S मिलने वाले हैं। यहाँ पर नया हेक्सागोनल ग्रिल और मस्क्यूलर बोनेट इसके स्पोर्टी लुक को और एनहांस करते हैं। फ्रंट बम्पर और फॉग लैंप हाउसिंग भी नए डिजाइन के साथ आने वाले हैं। Honda Cars India के सीईओ ने कहा है कि Amaze हमेशा से ही एक स्पेशल प्रोडक्ट रहा है और ये नई जनरेशन में प्रीमियम स्टाइलिंग और सोफिस्टिकेशन को नए लेवल पर ले जाएगा। Amaze का इंटीरियर भी काफ़ी प्रीमियम अपग्रेड होने वाला है, जो एलिवेट से इंस्पायर्ड हो सकता है। परफॉर्मेंस के मामले में फेमिलियर एक दशमलव दो litre four cylinder petrol engine continue हो सकता है, जो 19 पी एस पावर 110 एंड एम टॉर्क जनरेट करता है। ये फाइव स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक में सीवीडी ट्रांसमिशन के साथ अवेलेबल होगा। अभी फिलहाल इसका ये टीजर ही जारी किया गया है। नेक्स्ट वीक इसकी और भी जानकारियां निकल करके सामने आ जाएंगी। आपको क्या लगता है दोस्तों, इन कार्स में से आपके लिए कौन सी परफेक्ट है? अपने व्यूज हमें कमेंट्स में बताएं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए शुक्रिया।